चीन में रिकॉर्ड तोड़ सूखे की वजह से खेत, झीलें और कई नदियाँ सूख गई हैं। एशिया की सबसे बड़ी नदी यांगजी के जल स्तर में रिकॉर्ड कमी आई है। अधिकारियों के अनुसार हाइड्रो पावर रिजर्व भी अब सूख कर आधे बचे हैं। वहीं एयर कंडीशनर की मांग बढ़ने की वजह से बिजली कंपनियों पर दबाव काफी बढ़ गया है। यह है शंघाई की मशहूर स्काईलाइन बंड का इलाका जो नदी के किनारे है। पर्यटकों के बीच मशहूर इस जगह में दो दिनों से घुप अंधेरा है। बिजली की मांग से निपटने के लिए कई प्रतिबंध लगाए जा रहे हैं। सूखे से जिंदगी किस तरह प्रभावित हुई है, ये स्थानीय न्यूज रिपोर्ट्स में देखा जा सकता है, जहां फायर ट्रक सेंट्रल हेबुई प्रांत के ग्रामीण इलाकों में पानी पहुंचा रही हैं। यहां लोगों को पानी मिलने में मुश्किल हो रही है और फसलें भी खराब हो रही हैं। चीन के दक्षिण पश्चिमी इलाके में यांगजी नदी में घटते जल स्तर की वजह से बुद्ध की पुरानी मूर्तियां बाहर आ गई हैं। माना जा रहा है कि ये 600 साल पुरानी मूर्तियां हैं। कई हफ्तों की भीषण गर्मी के बाद चीन ने पिछले हफ्ते पहली बार देश में सूखे का ऐलान किया। चीन के मध्य और दक्षिण पश्चिमी इलाके में अधिकारी क्लाउड सीडिंग के जरिए बारिश करवाने की कोशिश कर रहे हैं। आसमान में केमिकल से भरे रॉकेट छोड़े जाने की भी खबरें सामने आई हैं। हालांकि बादलों की कमी की वजह से कुछ जगहों पर इसे नहीं आजमाया गया और समस्या अभी भी बनी हुई है। चीन के बड़े हिस्सों में रेड हीट वार्निंग जारी की गई है, जो चेतावनी का सबसे बड़ा पैमाना है।